इसको आमला मार्केट में भर भर के आता है लेकिन हम इसको ऐसे नहीं खा पाते हैं क्योंकि इसका सुआ थोड़ा कसेला होता है। लेकिन आज मैं आमले की एक ऐसी चटनी शियर करने जा रही हूं जिसको आप खाने में तीनो वक्त खाना चाहेंगे। व्यूपट, टेस्टी, स्पाइसी, टैंगी, एंड पॉस्टिक तास्तवों से भरपूर आमला हमारे हेर्स, आई, स्किन के लिए बहुत अच्छा है अजिए ओधिए वेल्कम बैक तु माई चैनल करते हैं मैंने 5-7 आमला ले ली हैं और उनको धोके कट कर ली हैं कुछ इस तरीके से और अब मैं गैस पर नॉन स्टिक तवा रखूंगी गैस आउन नहीं करना है और अब मैं हाफ स्पून राई लूंगी वन स्पून सौंफ वन फोर्थ स्पून जीरा एन्दो लाल मिर्च सुखी लाल मिर्च और इसमें याथ-दस लहसोन की कलिया और अब मैं दो मिर्च लूंगी इनको मैं बीच में से क्ट लगा दूँगी ताकि यह भुंते टाइम फटे नहीं तो इस तरीके से मैं इनको कट लगा दिया और अब यह ही मैने तवे पर रख दिया है और ऑब मैं इसमें एक बड़ा चम्भ Ciao देशी घी जालोंगी तवे पर तो face तो इस तरीके से मैंने सारी चीजे थन्डी तवे पर रख ली है और अब मैं करूँगी गैस और गैस की जो फ्लेम है वो बहुत मीडियम रखूंगी में एकदम सिम पर इसे तवे को रखूंगी गैस पर और यह जो सारी चीजे हैं इन्हें हलका हलका भुनूंगी देखे घी मेल्ट होने लग गया है और यह सब भुन रहा है गैस पहले और नहीं करना है नहीं तो यह जलने लगेगा और हमें यह माइल ही भुनना है तो अब खुश्बू आनी शुरू होगी है कि हमारी चीजे भुन गई हैं तो इस तरीके से में हलका भुन रही हो इन्हें यह देखिए बहुत अच्छे खुश्बू आ रही है इस टा बार बार बनाना पसंद करेंगे और इस चटनी को बच्चे भी अराम से खा सकते हैं और अब यह सब भुन गया है अब मैंने जो आमले के पीस कट किये थे वो मैं इस तवे पर रख दूंगी और अब हम इन चीजों को अच्छे से मिला लेंगे ताकि सारा मसाला इसमें अच खड़ा धनिया भी दाल सकते हैं मेरे पास धनिया नहीं था तो मैं नहीं डाल पाई तो इस तरीके से मैंने आमले को इन सब के साथ थोड़ा सा रोस्ट किया है ताकि आमले का पानी थोड़ा सा जल जाए सूप जाए और अब मैं इसमें दालूंगी थोड़ा सा साल्ट नमक आपके टीस्ट के according मेरा मतलव हमारे टीस्ट के अकौर्डिंग और आप बनाएं तो आप अपने टीस्ट के अकौर्डिंग डालिएगा और अब मैं इसमें थोड़ा सा हाट कर रूट हींग हींग पाउडर और अब मैं इसको फिर से अच्छे से रोस्ट कर लूँगी यह तोड़ा इसे पीसे साइव, यह तोड़ा शोड़ा है जा कि अन नहीं गल झाहें पूरा और नहीं गल principles यह तोड़ा से यह लगा तो मैंने इसे ना फैर जाने हमें ना कुझ जन्या ईल्हें अ क्पास ईचरह करते है तो यह देखिए इस तरीके से एस थे में फरदूंगी शोप दोफ पुर्दूंगी और यह तो दूदा थन्डा होने के बाद इसे पीसे मैं पीशेँ तो यह मैं तो आप पलंडा होने के बाद ही एस शचनी को पीशीए गा इस तरीके से अगर आप चटनी बनाएंगे ना तो आपको सच में खाने में बहुत मज़ा हैगा इस तरीके से अगर आपके पास आमले नहीं हैं तो आप और भी चटनी बना सकते हैं सिर्फ धनिय कीवी और अब मैं इसमें थोड़ा धनिया एड़ कर दूँगी एक देड़ प्याज के मैंने स्लाइस पीसी कर लिया है इसको भी मिक्स कर दूँगी यह भूनना नहीं है हमें यह उपर से दालना है और इसको मैं कवर करके अब मैं करती हूं मिक्सी ओन तो चलिए देखते हैं चटनी पीस गई या नहीं अब भी यह नहीं पीसी है कि यह थोड़ी ड्राइव हो रही है तो इसमें हम थोड़ा एड़ करेंगे पानी और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे चमच की हेल्प से मैं इसे मिक्स कर ले रही हूं और अब मैं इसको करूंगी वापिस कैप एंड़ पेस स्टार्ट मिक्सी यहनी की चटनी पीस चुकी है देखिए चटनी मेरी बहुत अच्छे से पिस गई है फ्रेंट्स कैम्बरे में इसका कलर नहीं आ पा रहा है ज्याद और अब मैं इसे एक बाउल में कर लूँगी ट्रांसफर लीजिए तैयार है हमारी बहुती हेल्दी बहुती टेस्टी चटपटी चटनी फ्रेंड्स मैं आपको पर्सनली बोल रही हूँ कि आप इस चटनी को एक बाद जरू ट्राइ करके देखिएगा बहुती हेल्दी है, खाने में बहुत स्वादिस्थ है खाना खाने के साथ इस तरीके की चटनी जरूर खानी चाहिए क्योंकि आम्ला बहुती फाइदे मंद होता है हम ऐसे तो कच्छा आमला नहीं खापाते अगर इस तरीके से चटनी बनाएंगे तो आप जरूर खापाएंगे So I hope friends आज की ये आमला रेसिपी आप सभी को पसंद आई होगी ये बहुत ही जादा हेल्दी है हमारी स्केन एं हमारी हेल्थ के लिए So वीडियो को लाइक और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे और वीडियो देखने के लिए So मैं जल्दी ही मिलते हैं आप से एक और नाई वीडियो के साथ तब तक के लिए ठेक केर बाब बाई